बिस्मिल्लायर्मानर्हीम, Assalamualaikum, आज हम आरू का जूस बनाएंगें बहुती मजे का, बहुती असान तरीके से, आप ये बना कर पिया करें, सेहत के लिए बहुत अच्छा है, और इस्कीन के लिए भी बहुत अच्छा है, सबसे पहले आरू को अच्छी तरह से धो लिएते, यह देखें, अब इसे काट लेंगे, छिलका समेथ काटेंगे, इसका छिलका नहीं छिलेंगे, क्योंकि इसकी छिलके में भी बहुत फाइदा है, यह देखें, इस तरह से सारे को काट लेंगे, मौसम का फ़ल आप खाया करें उसका जूस बनाकर पिया करें यह सहत के लिए बहुत अच्छा होता है यह सारा इसी तरह से काटेंगें यह देखिए सारा कट चुका है चिल का समेद अब इसे बिलेंडर में डालेंगे यह सारे को बिलेंडर में डालेंगे और इसमें चीनी डालेंगे यह सूप पीने वाले चमच से तीन चमच चीनी आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकती है यह देखिए तीन चमच और एक चथाई चमच काला नमक डालेंगे इसे इसका टेस बहुत अच्छा हो जाता है जूस का अब इसमें डेर गिलास पानी डालेंगे और इसे को बच्ची तरह से बिलेंड करेंगे आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें बेल बटन दबाने ना भूलें अच्छी तरह से इसे ब्लेंड करेंगे, यह देखे ब्लेंड हो चुका है, अब गिलास में आइस क्यूब डालेंगे, और यह जूस डालेंगे, आरू का जूस, आप चाहें तो इसे छान भी सकती है, अब ऐसे पीलें तो और अच्छा है, छिल के समेथ, वह जूसे मूँ में आता नहीं है, अच्छी तरह से ब्लेंड करने तो, और इसमें गानिशिंग के लिए पुदीना और आरू लगाएंगे, यह देखें, यह आरू का पीच का जूस तयार है, आप भी पीएं, घरवालों को पिलाएं, बच्चों को पिलाएं, महमानों को पिलाएं, खुश रहें, अबाद रहें, हमें भी दुआओं में याद रखेगा, यह देखें कितने मज़े का लग रहा है, आरू का जूस, अल्ला हाफीज,